है। The ground state energy of hydrogen atom is minus thirteen point six. Ground state में एनर्जी लेवल कितना है मेरे भाई? तो ground state में एनर्जी लेवल है minus thirteen point six electron volt. और electron in the first excited state, अब देखो जब when it is in the first excited state तो it's excitation energy, समझने की कोशिश करना, घुमा फिरा के भाई नाम ही बताना है किसी का और घुमा फिरा के बता रहा, तो घुमा फिरा के बता रहा, तो हम भी लोग n is equal to one, n is equal to two, n is equal to three, ये जो होती है वो फर्स्ट excited state होती है। तो फर्स्ट excited state ये वाली चीज होती है और ये होती है सेकेंड excited state. तो एनर्जी लेवल जो टू होता है वो सेकेंड excited state है और ये हमारा होता है ground state, ठीक है। तो ground state में एनर्जी कितनी है यार? तो ground state में एनर्जी थर्टीन पॉइंट सिक्स है। तो जनरल एनर्जी का एक्सप्रेशन क्या है कि minus thirteen point six Z square upon n square, और ground state में है तो ये आ जाएगा minus thirteen point six electron volt. ये तो ground state में यहाँ पर एनर्जी है। कहता है when electron in hydrogen के ही बात कर रहा है, when electron in the first excited state, अब जब ground state में इलेक्ट्रॉन था तो वो फर्स्ट excited state में जंप कर गया है, अब यहाँ पर है यार, यहाँ पर फर्स्ट excited state में, तो इसकी एक्साइटेशन एनर्जी, एक्साइटेशन एनर्जी क्या होती है भैया? भाई एक्साइटेशन एनर्जी वह एनर्जी होती है जो उसको दिया गया एक्साइट करने के लिए, है ना, समझ रहे हो ना। तो एक्साइटेशन एनर्जी वो एनर्जी होती है जो उसको दिया गया एक्साइटेशन करने के लिए। जैसे कोई आदमी अगर सरकारी आदमी है, जनरली वो काम नहीं करते हैं, ठीक है, जो सरकारी एम्प्लॉय होते हैं बहुत सारे बहुत सारे करप्ट होते हैं, तो उनको कुछ घूस दे दोगे, कुछ ब्राइब दे दोगे, कुछ घूस दे दोगे तो वो तुरंत में काम कर देंगे। तो वो एक्साइटेशन एनर्जी की तरह काम किया पैसा। तो वो वही पूछ रहा है कि इसको कितनी एनर्जी दिया जाए जैसे फर्स्ट excited state में चला जाए। तो इसको बहुत आसान है यार, आ, आ, आपको एनर्जी लेवल पहले से याद है। इसका है minus thirteen point six electron volt और इसका होता है minus three point four electron volt. तो इसका और इसका जब डिफरेंस लोगे डेल्टा ई, तो यही तो एक्साइटेशन एनर्जी है। तो thirteen point six electron volt में थ्री पॉइंट फोर घटा दो तो आ जाएगा ten point two electron volt. ये हमारा फाइनल सोल्यूशन है। तो ten point two electron volt, that is A option सही है। चलो कहता है total energy of electron in the ground.